तो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करूंगा कि आप सब जो अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हम जो है एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपका यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं, जो कि दोस्तों हमारा टॉपिक आपका Fraction, यानी कि हिंदी में इसको हम कहें तो दोस्तों क्या कहते हैं इसको, भिन्न। और भिन्न जो आपका टॉपिक होता है दोस्तों, चाहे हम बात करें आपका यहाँ पर SSC की, उसके अलावा बात करें आपका RAILWAY या फिर आपका DELLHI POLICE, UP POLICE, सब कोई जो है दोस्तों आपकी जो वैकेंसी होती हैं, सभी जो भर्ती होती हैं, उनमें ऑलमोस्ट जो आपका मैथ के अंदर इससे जो आपका प्रश्न पूछ ही लिया जाता है। और प्रश्न जो होता है वो आपका यहाँ पर SSC के जो सीजीएल लेवल होता है उसका जो मेंस होता है वहाँ तक भी आपका यहाँ पर प्रश्न इससे पूछा जाता है। तो बिल्कुल हम इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पर क्लियर कर लेते हैं दोस्तों कि आखिर इसमें जो हमको किस किस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं वो पूछे जाते हैं। उसके अलावा ऑलमोस्ट चार से पाँच जो प्रश्न होते हैं वो भी आपसे यहाँ पर पूछे जाते हैं। एक पूछ लेगा, जैसे कि सबसे पहले हम यहाँ पर इसका जो बेसिक होता है वो दोस्तों यहाँ पर हम क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहले तो जैसे कि हम दोस्तों हम यहाँ पर क्या पढ़ने वाले हैं, Fraction, हिंदी में इसको हम कहें तो क्या कहते हैं, भिन्न। और भिन्न में जो है दोस्तों आपको यहाँ पर तीन भिन्न या फिर चार भिन्न या फिर आपकी दो भिन्न यहाँ पर आपको दी जाएंगी। उनमें आपसे पूछेगा कि बताइए कि सबसे छोटी भिन्न जो होगी इनमें वो आपकी कौन सी होगी। उसके अलावा पूछेगा आपकी बताइए कि इनमें सबसे बड़ी जो भिन्न होगी वो यहाँ पर आपकी कौन सी होगी। और आपका तीसरा जो प्रश्न होता है वो आपका यहाँ पर ऐसे हो जाता है कि बताइए कि ये जो भिन्न है इनको आप यहाँ पर बढ़ते क्रम में लिखिए या फिर आपके इनको घटते क्रम में लिखिए, यानी कि कहें तो आपका आरोही क्रम या अवरोही क्रम, वहाँ से भी आपके प्रश्न जो होते हैं दोस्तों पूछ लिए जाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर बात करें, सपोज कीजिए आपके यहाँ पर कि एक जो आपकी भिन्न है दो बटे तीन और दूसरी भिन्न है आपके यहाँ पर दोस्तों पाँच बटे सात। ये जो हमारी क्या है, दो भिन्न है। अब हम हमको यहाँ पर पूछेगा कि बताइए कि इनमें बड़ी भिन्न कौन सी है और छोटी भिन्न। तो सबसे पहले इसके लिए दोस्तों तीन से चार मेथड होते हैं, जो कि हम हर मेथड के बारे में अच्छे से जानकर जानने वाले हैं यहाँ पर, क्योंकि चार से पांच मेथड होते हैं इस प्रकार के जो सवाल होते हैं उनको हल करने के लिए। कभी कोई सा मेथड आपके लिए बेस्ट रहेगा तो कभी कोई सा मेथड बेस्ट रहेगा। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं दोस्तों, जो कि आपका ज़्यादातर आपका सवालों में आपका यहाँ पर यूज होगा cross cross multiplication cross multiplication method, जो कि आपके बहुत से सवाल होंगे इससे डायरेक्ट ही आपके यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड होता है, इसको हम कहें तो गुणा वाला है, यानी आपका कैंची गुणा जो होता है। जैसे कि एक भिन्न हमारी क्या है, दो बटे तीन है, दूसरी भिन्न हमारी यहाँ पर क्या है, पाँच बटे में सात है। तो इनमें आपको क्या कर देना है, कैंची गुणा कर देना है आपस में। तो सात दूनी करें कितना होगा, चौदह, पत्ती पाँच पाँच तीय करें कितना होगा, पंद्रह। तो क्या आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रही होगी कि यहाँ पर आपका चौदह बड़ा है या फिर पंद्रह। तो कितना बड़ा है यहाँ पर आपका, यहाँ पर पंद्रह। पंद्रह किससे मिला है, पाँच बटे सात से। ये क्या है दोस्तों हमारे यहाँ पर बड़ा है किससे, यहाँ पर दो बटे तीन। यानी एक चीज़ आपको यहाँ पर पता चल गई दोस्तों कि इसमें जो आपकी बड़ी भिन्न है क्या है, बड़ी भिन्न वो क्या है, पाँच बटे सात है। और दूसरी भिन्न यहाँ पर आपकी जो छोटी भिन्न है वो हमारी यहाँ पर कितनी है, वो दो बटे तीन है। ऐसे जो आपके दोस्तों प्रश्न हैं इनको सिर्फ और सिर्फ आप यहाँ पर देखते ही इस प्रश्न के जो आंसर होते हैं वो यहाँ पर आप ला सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको यहाँ पर थोड़ा गहराई में जाना होगा। अब चलिए दोस्तों हम इसको हटाते हैं। अभी तो हमारी क्या थी, दो भिन्न थी, आगे चलकर आपको यहाँ पर तीन तीन भिन्न भी दी जाती हैं। तो यहाँ पर एक भिन्न है, सपोज कीजिए कितना है दोस्तों, तीन बटे में चार। दूसरी भिन्न हमारी कितना है, सात बटे में यहाँ पर ग्यारह। अब बताइए मेरे को कि यहाँ पर कौन सी भिन्न जो आपकी बड़ी है वह कौन सी भिन्न जो हमारे यहाँ पर छोटी है। तो चलिए देख लेते हैं। तो वही आपको यहाँ पर कैंची गुणा कर देना है। तो ग्यारह तीय करें कितना होगा, तैंतीस होगा। सात चौके करें कितना होगा, अट्ठाईस होगा। तो क्या आपको यहाँ पर दिख रहा है कि तैंतीस बड़ा है या फिर आपका अट्ठाईस बड़ा है? तो कितना बड़ा है हमारा, तैंतीस। जबकि तैंतीस किससे मिलकर बना है, तीन बटे चार से। ये क्या है, बड़ा है, किससे, सात बटे ग्यारह। तो ये जो हमारी Fraction है दोस्तों, ये जो हमारी क्या हो गई, बड़ी Fraction हो गई, यानी कि ग्रेटर Fraction. और ये जो दूसरी वाली भिन्न है वो हमारी क्या हो गई, स्मॉलर Fraction, यानी कि छोटी भिन्न। अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पर एक प्रश्न और देखते हैं। जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पर बात करें पाँच बटे में छः, दूसरा भिन्न आपका यहाँ पर नौ बटे में दस या फिर नौ बटे में ग्यारह हो सकता है। तो चलिए हम इनमें देखते हैं कि इनमें हमारा कौन सा भिन्न जो है छोटा है, कौन सा भिन्न बड़ा है। तो चलिए देखते हैं। तो इसके लिए हम कैंची गुणा जो मैंने आपको बताया है, क्रॉस मल्टी क्रॉस में आपको गुणा कर देना है। तो दस पच्चे करें कितना होगा, पचास, नौ छक्के करें कितना होगा, चौवन। तो बताइए यहाँ पर आपका कितना बड़ा है, तो नौ बटे दस बड़ा है, यानी कि नौ बटे दस क्या है, बड़ा है किससे, पाँच बटे में छः से। तो ये जो है इस प्रकार से आपको यहाँ पर कंपेरिजन जो होता है Fraction का, यानी कि जो भिन्नों की तुलना वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर की जाती है, जो कि अच्छे से आपको यहाँ पर दोस्तों क्लियर हो रही होगी। अब सपोज कीजिए यहाँ पर आपके लिए ये जो आपका यहाँ पर प्रश्न है, जैसे कि दोस्तों मैं कहूँ एक बटे में तीन, जैसे कि कहूँ मैं आपका यहाँ पर तीन बटे में सात, वहाँ पर वहीं पर आपका नौ बटे में ग्यारह, ये जो हमारा क्या है नौ बटे में ग्यारह, तीन जो आपकी भिन्न है। मेरे को बताइए यहाँ पर कि सबसे छोटी भिन्न जो होगी हमारी इसमें वो कितनी होगी, उसके अलावा इसमें सबसे बड़ी भिन्न होगी वो हमारी यहाँ पर कितनी होगी। तो चलिए इनका कंपैरिजन करना होता है। ध्यान रहे कि आपका जो भिन्नों का कंपैरिजन करना होगा सबसे पहले आपको दो के साथ कंपैरिजन करना है, उनमें से आपकी एक संख्या छोटी एक बड़ी निकल करके आएगी, तो फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट संख्या बचेगी उनके साथ में आपको यहाँ पर करना है। तो चलिए एक बटे तीन के साथ में हम करते हैं, एक बटे तीन व तीन बटे में सात। तो चलिए सात एक हम करें कितना हुआ सात, तीन नंबर करें कितना हुआ नौ।
कितना हो गया नौ। तो अब एक चीज़ आपको यहाँ पर पता चल गई, क्या सात बड़ा है या नौ, तो हमारा कितना बड़ा है नौ। नौ किससे मिलकर बना है, तीन बटे सात से। अब तीन बटे सात को हमको यहाँ पर कंपेरिजन करना होगा किसके साथ, नौ बटे में ग्यारह। तो ग्यारह तीय करें दोस्तों कितना होगा, तैंतीस होगा। सात नंबर करें कितना होगा, तिरसठ होगा। तो क्या तैंतीस बड़ा है या तिरसठ बड़ा है, कितना बड़ा है हमारा तिरसठ, जबकि हमारा जो तिरसठ है वो किससे निकल करके बना है, नौ बटे ग्यारह। क्या है, नौ बटे ग्यारह। तो इसमें जो आपकी सबसे बड़ी भिन्न, सबसे बड़ी, इसमें जो हमारी सबसे बड़ी भिन्न है वो हमारे यहाँ पर दोस्तों कितना ही है, नौ बटे में ग्यारह है। उम्मीद करूँगा कि इस प्रकार से आपको अच्छे से क्लियर दोस्तों हो रहा होगा। अब चलिए हम यहाँ पर एक प्रश्न और देख लेते हैं, जैसे कि इसमें हमारी जो बड़ी भिन्न निकल करके आई है वो कितनी है, नौ बटे में ग्यारह बड़ी। अभी इसके लिए एक और मेथड होता है दोस्तों जिसको कि हम डिफरेंस मेथड होता है। और डिफरेंस मेथड ऐसा मेथड होता है कि आप सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर भिन्नों को देखना है और भिन्नों को देखते ही आप यहाँ पर बता सकते हैं कि ये भिन्न बड़ी है, ये भिन्न छोटी है। तो वो भी हम यहाँ पर कुछ ही समय में पढ़ने वाले हैं। अब चलिए दोस्तों हम बात करें दो बट्टे में आपका यहाँ पर पाँच, उसके अलावा यहाँ पर बात करें तो तीन बटे में सात, वहीं पर बात करें तो दोस्तों पाँच बटे में आपका कितना ग्यारह। अब बताइए तीनों हमारे क्या हैं, भिन्न हैं। तीनों भिन्न में आपको यहाँ पर क्या बताना है, सबसे छोटी, सबसे छोटी भिन्न, उसके अलावा आपको यहाँ पर सबसे बड़ी भिन्न, सबसे छोटी भिन्न बतानी है वह सबसे बड़ी भिन्न बतानी है कि इनमें बताइए। तो सबसे पहले हम इनका कंपैरिजन होता है, इनकी जो तुलना होती है वो करके देख लेते हैं। तो अब हम यहाँ, हम जो है यहाँ पर आपके तुलना करें तो कितना है, दो बटे में पाँच है। वहीं पर आपका तीन बटे सात के साथ कंपैरिजन करते हैं, यानी कि गुणा, कैंची गुणा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यानी कि कैंची गुणा। सो सात दूनी करें कितना होगा चौदह, पाँच तीय करें कितना होगा पंद्रह। तो क्या एक चीज़ आपको यहाँ पर दिख रही है, कितना बड़ा है, चौदह बड़ा है या पंद्रह, कितना बड़ा है पंद्रह, जबकि पंद्रह हमारा किससे निकल करके बना है, तीन बटे सात से। अब चलिए हम यहाँ पर देखते हैं पाँच बटे ग्यारह कितना है, पाँच बटे में ग्यारह है। तो ग्यारह तीय करें कितना हुआ तैंतीस, सात पाँच करें कितना हुआ पैंतीस। तो हमको दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर पता चल गई है कितना है पैंतीस, जो कि सबसे बड़ा है। और ये जो हमारा निकल करके आया है किससे आया है दोस्तों यहाँ पर, वो आपका पाँच बटे ग्यारह से, यानी कि दोस्तों पाँच बटे ग्यारह जो भिन्न होगी वो क्या होगी हमारी सबसे बड़ी भिन्न, यानी कि सबसे बड़ी Fraction जो हमारी यहाँ पर दोस्तों कितनी है, पाँच बटे में ग्यारह है। अब चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं कि सबसे छोटी जो भिन्न होगी हमारी वो कौन सी होगी फिर।
तो अब हम यहाँ पर देखेंगे, अभी जो हमने कंपैरिजन किया था यहाँ पर दो बटे पाँच और तीन बटे सात के साथ में, तो यहाँ पर जो हमारी बड़ी भिन्न कितनी आई थी तीन बटे सात, जबकि छोटी भिन्न हमारी कितनी थी दो बटे में पाँच, कितनी थी दो बटे में पाँच। अब इसका कंपैरिजन करते हैं पाँच बटे ग्यारह के साथ, तो ग्यारह दूनी करें कितना होगा बाईस, पाँच तीय करें कितना, पाँच पंजे करें पच्चीस। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे यहाँ पर जो आपका दो बटे पाँच भिन्न है, दो बटे पाँच कौन सी आपकी यहाँ पर दो बटे में पाँच, ये जो Fraction है वो हमारी क्या है, सबसे छोटी भिन्न है, सबसे छोटी Fraction है वो दोस्तों हमारे यहाँ पर कितनी है दो बटे में पाँच है। उम्मीद करूँगा दोस्तों कि आपका जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड होता है वो अच्छे से यहाँ पर आपका क्लियर हो गया होगा कि आखिर हम सवालों को किस प्रकार से यहाँ पर आपस में कैंची गुणा कर कर कैसे सॉल्व यहाँ पर किया जाता है। चलिए लास्ट प्रश्न हम यहाँ पर एक और देखते हैं, उसके बाद में जो हम सबसे इम्पोर्टेंट मेथड जो कि होता है आपका डिफरेंस मेथड, उसके बारे में हम यहाँ पर जानने वाले हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर बात करें चार बटे में सात, वहीं पर नौ बटे में ग्यारह, ये जो आपका क्या है भिन्न है। उसके अलावा यहाँ पर बात करें दोस्तों हम यहाँ पर पाँच बटे में पाँच बटे में आपका नौ। अब बताइए कि इन तीनों भिन्न में सबसे छोटी भिन्न कौन सी है, सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है। वहीं पर बात करें कि आप आपसे यहाँ पर पूछा जाए कि इनको आरोही क्रम वो इनको अवरोही क्रम में यहाँ पर सेट किया जाए तो हम यहाँ पर कैसे सेट करेंगे। तो सबसे पहले इन दोनों के बीच में तुलना कर लेते हैं, यानी कि चार बटे सात वहीं आपका नौ बटे में ग्यारह। तो इनके साथ में आप तुलना करें तो ग्यारह चौके करें कितना हुआ चौवालीस, यहाँ पर ग्यारह चौके चौवालीस, वहीं पर नौ सत्ते करें कितना हुआ तिरसठ। तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो गई कि नौ बट्टे ग्यारह जो भिन्न है वो दोनों में हमारी बड़ी है। अब तीसरी जो हमारी क्या बची पाँच बट्टे में नौ, अब इनके साथ गुणा कीजिए तो नौ नौ में करें कितना हुआ इक्यासी, ग्यारह पंजे करें कितना होगा पचपन होगा। तो यहाँ से भी जो हमारी बड़ी भिन्न निकल करके आई है वो कितनी है नौ बट्टे में ग्यारह। वहीं पर जो आपकी बड़ी भिन्न कौन सी है हमारे यहाँ पर नौ बट्टे में ग्यारह। अब चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं छोटी भिन्न के बारे में कि आखिर जो हमारे यहाँ पर छोटी भिन्न है वो यहाँ पर चलिए फिर कौन सी है। तो अब चलिए अभी हमने कंपैरिजन किया था दो भिन्न में चार बट्टे सात में वही नौ बट्टे ग्यारह में, दोनों में आपस में कैंची गुणा यहाँ पर किया था। तो सबसे छोटी यहाँ पर कौन सी निकली थी चार बट्टे में सात, कितना है चार बट्टे में सात। अब इसको हमको यहाँ पर दोनों में हमने कंपैरिजन किया है तो दोनों में से हमारी छोटी कौन सी है चार बटे सात, वहीं तीसरी कौन सी बच्ची है पाँच बटे में नौ। अब नौ चौके करें तो दोस्तों कितना हुआ छत्तीस, सात पत्ते करें कितना हुआ पैंतीस, यानी कि नौ चौके करें तो छत्तीस, सात पत्ते करें तो हमारा कितना होगा पैंतीस। तो दोस्तों यहाँ से जो हमारी भिन्न निकल करके आई है वो भी यहाँ से कितनी है आपकी सबसे छोटी हमको लेना है तो पाँच बट्टे में नौ है, पाँच बट्टे नौ क्या है दोस्तों यहाँ पर आपकी सबसे छोटी भिन्न, सबसे छोटी भिन्न जो हमारी दोस्तों कौन सी है, पाँच बटे नौ है। उम्मीद है दोस्तों यहाँ पर कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यानी कि जो कैंची गुणा से जो प्रश्न सॉल्व होते हैं वो आप यहाँ से बिल्कुल अच्छे से सॉल्व यहाँ पर कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पर बढ़ते हैं डिफरेंस मेथड, यानी कि दोस्तों जो इम्पोर्टेंट मेथड होता है, सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर सवालों को देखना है और आप वहीं से बता दें कि आपका सबसे छोटी और सबसे बड़ी भिन्न आपकी आखिर कौन सी होने वाली है, जो कि आपका यहाँ पर कौन सा मेथड है आपका डिफरेंस मेथड। उसके बाद में आपका एक मेथड और होता है आपका एलसीएम मेथड होता है और आपका जो बेस मेथड होता है। सभी के बारे में हम यहाँ पर दोस्तों थोड़ा थोड़ा जानने वाले हैं, जिससे कि आपका किसी भी प्रकार का प्रश्न हो वो आपका यहाँ पर गलत नहीं होना चाहिए। तो अब चलिए दोस्तों हम देखते हैं डिफरेंस मेथड। डिफरेंस मेथड का मतलब होता है कि अंश व हर दोनों में अंतर जो होता है वो हमारा क्या होना चाहिए, समान। और दरअसल ऐसा होगा जब बड़े बड़े प्रश्न आपको यहाँ पर पूछा जाएगा तो यहाँ पर अंतर समान से लेकर जो आपके प्रश्न होते हैं वो सॉल्व होंगे। जैसे कि दोस्तों आपकी जो भिन्न होती है, मैं आपसे कहूँ छः बट्टे में सात, वहीं आपको कहूँ मैं नौ बट्टे में दस, वहीं आपका यहाँ पर दोस्तों ग्यारह बट्टे में बारह। अब बताइए कि इनमें आपकी कौन सी भिन्न तो छोटी होगी वह कौन सी भिन्न जो हमारे यहाँ पर बड़ी होगी। तो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या चेक करना है कि क्या इनका अंतर एक अंतर समान है, तो छः और सात का अंतर एक है, नौ और दस का अंतर भी एक है, और आपका ग्यारह बट्टे बारह का भी अंतर कितना है, एक है। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों हमको यहाँ पर क्या करना होता है, यहाँ पर दोस्तों मैं लिख देता हूँ, जब अंश व हर दोनों का अंतर समान हो, जब अंश व हर दोनों का अंतर समान हो तो जिसका अंश बड़ा, जिसका अंश बड़ा होगा वह भिन्न बड़ी होगी। क्या होगी वह भिन्न दोस्तों यहाँ पर आपकी बड़ी होगी। वहीं बात करें जिसका जिसका अंश छोटा होगा, जिसका अंश छोटा होगा वह भिन्न छोटी होगी। वह भिन्न कैसी होगी दोस्तों हमारे यहाँ पर छोटी होगी। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दोस्तों बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर आनी चाहिए। और यहाँ से आपके प्रश्न भी आपके बड़े बड़े जो प्रश्न बनते हैं वो डिफरेंस मेथड को ही लेकर बनते हैं। अभी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो जब अंश व हर दोनों का अंतर क्या हो, समान हो। अब अंतर यहाँ पर एक का है, अंतर दो का भी हो सकता है, अंतर तीन का भी हो सकता है। तो ये दोनों तीनों बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है।
तो जिसका अंश बड़ा होगा वह भिन्न कैसी होगी, बड़ी भिन्न। तो अंश हमारा किसका बड़ा है, ग्यारह बटे में बारह का है। तो ये जो हमारी क्या है दोस्तों, बड़ी भिन्न है। तो वहीं आपका अंश छोटा किसका है, तो छः बटे सात का। तो वहीं पर दोस्तों हमारी जो छोटी भिन्न है, छोटी कौन सी आपके यहाँ पर छः बटे सात, वो बड़ी कौन सी हमारी यहाँ पर ग्यारह बटे बारह है। तो बिल्कुल आपको यहाँ पर अच्छे से दोस्तों क्लियर हो रहा होगा ये जो डिफरेंस मेथड है। अब चलिए दोस्तों यहाँ पर एक प्रश्न और देख लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हम बात करें उन्नीस बटे में बीस, वहीं पर आपका तेईस बटे में चौबीस, वहीं पर दोस्तों सत्ताईस बटे में आपका अट्ठाईस, वहीं आपका इक्कीस बटे में बाईस। ये जो हमारा दोस्तों क्या है, प्रश्न है। अब आप चलिए यहाँ पर बताइए कि यहाँ पर कौन सी भिन्न तो हमारी छोटी होगी वह कौन सी भिन्न यहाँ पर आपकी बड़ी रहने वाली है। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दी है कि जब अंतर समान हो, जबकि यहाँ पर अंतर समान है, यहाँ पर अंतर एक का है, यहाँ पर भी अंतर एक का है, यहाँ पर भी अंतर एक का है और यहाँ पर भी आपका अंतर एक का है। जब ऐसी स्थिति हो तो जिसका अंश बड़ा, तो अंश किसका बड़ा है, सत्ताईस बटे में अट्ठाईस का। तो ये जो हमारी क्या है, बड़ी है, यानी कि आपका बड़ी भिन्न है, कौन सी, सत्ताईस बटे में अट्ठाईस। वहीं जिसका अंश छोटा होगा वह भिन्न छोटी होगी। तो अंश छोटा हमारा किसका है, उन्नीस बटे बीस का। तो उन्नीस बटे में बीस क्या होगी दोस्तों, यहाँ पर छोटी भिन्न होगी। उम्मीद है कि दोनों भिन्न जो आपके यहाँ पर अच्छे से दोस्तों क्लियर हो रही होंगी कि हमारे यहाँ पर कौन सी भिन्न छोटी है, कौन सी भिन्न बड़ी है। अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पर एक और प्रश्न यहाँ पर करके देख लेते हैं। जैसे सपोज यहाँ पर कोई और प्रश्न है और प्रश्न हमारा यहाँ पर कौन सा है, जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पर बात करें सत्रह बटे में उन्नीस, यानी कि क्या है हमारा यहाँ पर सत्रह बटे में उन्नीस, वहीं पर आपका इक्कीस बटे में दोस्तों यहाँ पर तेईस, उनतीस बटे में आपका दोस्तों इकतीस, वहीं पर आपका यहाँ पर सैंतीस बटे में उनतालीस। अब बताइए कि हमको यहाँ पर दोस्तों कौन सी भिन्न जो होती है वो हमारे यहाँ पर छोटी होगी चारों में, वह कौन सी भिन्न जो होगी हमारे यहाँ पर बड़ी होगी। तो चलिए हम यहाँ पर दोस्तों देख लेते हैं। तो एक चीज़ आपको यहाँ पर दोस्तों क्लियर होनी चाहिए कि जब इनका अंतर क्या है, अंतर जो है इनका क्या है, समान है, यानी यहाँ भी अंतर कितना है, दो का है, यहाँ पर भी अंतर कितना है, दो का है, यहाँ पर भी देखें तो अंतर दो का है, वहीं यहाँ पर देखें तो अंतर कितना है दोस्तों, दो का है। जब ऐसी स्थिति हो कि अंश व हर दोनों का ही अंतर हमारा क्या हो, समान हो, तो जिसका अंश बड़ा हुआ वह भिन्न बड़ी होगी। तो यहाँ पर अंश किसका बड़ा है दोस्तों, सैंतीस बटे में आपका उनतीस है, तो ये जो हमारी क्या होगी, बड़ी भिन्न होगी।
क्या होगी दोस्तों, यहाँ पर आपकी बड़ी भिन्न होगी। वहीं पर दोस्तों हमें यहाँ पर बात करें सबसे छोटी के बारे में, तो जिसका सबसे छोटा अंश किसका है, सत्रह है, सत्रह बटे में उन्नीस का। तो ये जो हमारी भिन्न होगी, छोटी भिन्न होगी, क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपकी छोटी भिन्न होगी। तो एक चीज़ आपको दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर क्लियर अच्छे से हो रही होगी कि यहाँ पर डिफरेंस मेथड जो होता है वो कितना यहाँ पर दोस्तों पावरफुल होता है। चलिए बड़े क्वेश्चन में यहाँ पर आपका लिख देता हूँ, जब जाकर आपको यहाँ पर क्लियर होगा कि इसकी अपने आप में क्या अहम भूमिका होती है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर आपका एक प्रश्न लिखूँ, प्रश्न आपका कुछ इस प्रकार से है दोस्तों, यहाँ पर 101 बटे में 103, वहीं पर आपका एक सौ संतानवे बटे में आपका 199, ये जो क्या है दोस्तों भिन्न है यानी कि Fraction. वहीं पर दोस्तों आपका एक सौ एक सौ सात बटे में आपका 109, वहीं पर आपका 123 बटे में आपका 125। ये जो हमारी क्या है दोस्तों, चारों ही भिन्न हैं। क्या है, चारों ही भिन्न हैं। और चारों भिन्न में आपको यहाँ पर देखना है कौन सी छोटी भिन्न होगी, कौन सी बड़ी भिन्न होगी। तो एक चीज़ तो आपको दोस्तों यहाँ पर क्लियर हो रही होगी कि सबसे फर्स्ट मेथड जो मैंने आपको अभी बताया था क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, जिसको कि क्या कहते हैं आपका यहाँ पर कैंची गुणा मेथड भी, तो वो दोस्तों आप यहाँ पर लगाएंगे तो मेथड काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो हमको सवाल के हिसाब से मेथड चेंज करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर देखते हैं कि अंतर समान है, तो यहाँ भी अंतर दो का है, यहाँ पर भी आपका अंतर दो का है, और यहाँ पर दो को देखें तो यहाँ पर भी आपका, यहाँ पर भी, यानी कि चारों में जो अंतर है वो हमारा क्या है, समान है। तो अभी मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि जब आपका अंतर अंश व हर दोनों का समान हो तब हमको क्या करना है, तो जिसका अंश बड़ा होगा वो भिन्न हमारी बड़ी हो जाएगी और जिसका अंश छोटा होगा वह भिन्न हमारी दोस्तों छोटी हो जाएगी। तो सबसे पहले हम जिसका अंश किसका बड़ा है, तो अंश जो बड़ा है हमारा किसका, एक एक सौ संतानवे बटे में एक सौ निन्यानवे, यह क्या है दोस्तों आपकी बड़ी भिन्न है। क्या है दोस्तों आपकी बड़ी भिन्न है, एक सौ संतानवे बटे में एक सौ निन्यानवे क्या है, बड़ी भिन्न है। वहीं बात करें दोस्तों हमें यहाँ पर छोटी भिन्न के बारे में, तो एक सौ तीन, एक सौ एक बटे में एक सौ तीन, यानी एक सौ एक बटे में आपका एक सौ तीन, ये जो हमारी क्या हो जाएगी फिर दोस्तों, छोटी भिन्न हो जाएगी। यानी कि कहें तो आपके यहाँ पर ग्रेटर Fraction, ग्रेटर Fraction, वहीं पर आपकी दोस्तों स्मॉल, स्मॉल, स्मॉल Fraction, यानी कि छोटी भिन्न व बड़ी भिन्न। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ पर कंपैरिजन कर कैसे किया जाता है वो यहाँ पर अच्छे से दोस्तों क्लियर हो रहा होगा। तो चलिए एक प्रश्न हम यहाँ पर और देख लेते हैं। उसके बाद में जो है दोस्तों जो बेस मेथड होता है उसके बारे में हमें यहाँ पर जानने वाले हैं। ये जो बेस मेथड होता है, ज़्यादातर जो प्रश्न होते हैं वो आपके यहाँ से ही पूछ लिए जाते हैं। तो अब चलिए एक प्रश्न हम यहाँ पर और देखते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर आप कहूँ आपका यहाँ पर 407 बटे में आपका यहाँ पर 410, यानी कि दोस्तों आपका चार सौ सात बटे में चार सौ दस, ये जो आपकी क्या है भिन्न है। वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पर चार सौ इक्कीस बटे में आपका यहाँ पर चार सौ चौबीस, क्या है चार सौ चौबीस। वहीं पर बात करें दोस्तों हमें यहाँ पर चार सौ उनतीस बटे में चार सौ बत्तीस, ये जो हमारी क्या है दोस्तों तीनों ही भिन्न हैं, तीनों ही Fraction है। तीनों ही Fraction में हमको देखना है कौन सी छोटी भिन्न होगी कौन सी बड़ी भिन्न होगी। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पर बात करेंगे, अंतर यहाँ पर भी तीन का है, यानी कि यहाँ पर भी आपका तीन का है, यहाँ पर भी अंतर तीन का है, यानी कि कहने का मतलब कि इस सवाल में जो आपका अंतर है वो हमारा क्या है, समान है। और जब ऐसी स्थिति हो अंतर समान हो तो जिसका अंश बड़ा यानी कि चार सौ उनतीस बटे में चार सौ बत्तीस क्या हो जाएगी दोस्तों आपकी यहाँ पर बड़ी भिन्न हो जाएगी। वहीं बात करें छोटी भिन्न के बारे में तो अंश किसका छोटा है यानी कि चार सौ सात बटे में चार सौ दस, ये जो आपकी दोनों ही भिन्न यहाँ पर सबसे छोटी भिन्न वह सबसे बड़ी भिन्न अच्छे से दोस्तों निकल करके आ चुकी हैं। उम्मीद है कि ये जो आपका मेथड अच्छे से क्लियर आपका यहाँ पर डिफरेंस मेथड जो होता है वो समझ में आपका आ गया होगा। अब चलिए हम यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हैं एक नया मेथड जो कि होता है आपका बेस मेथड। क्या होता है यहाँ पर दोस्तों, इसको हम यहाँ पर क्या कहेंगे, बेस मेथड। बेस मेथड की बात करें तो यहाँ पर आपका ये भी आपका यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका मेथड होता है बेस मेथड। इसके बारे में एक चीज़ तो आपको यहाँ पर दोस्तों पता होगी कि बेस क्या होता है, हमारा यहाँ पर आधार होता है। क्या होता है आपका यहाँ पर आधार होता है। जैसे कि भिन्न में आपको होता है अंश व हर, तो वहीं पर जो आपका हर होता है वो आधार होता है। तो यहाँ पर आधार जो आपका समान मिलेगा कई भिन्न में। जैसे कि हम बात करें दोस्तों आपका नौ बट्टे में आपका यहाँ पर तेरह, वहीं पर आपका सात बट्टे में तेरह, वहीं पर आपका ग्यारह बट्टे में तेरह, वहीं पर आपका दोस्तों बात करें हम दस बट्टे में तेरह। तो इन सभी संख्याओं में हमारा क्या दिख रहा है, एक चीज़ दिख रही होगी कि जो आपका हर है वो हमारा क्या है, समान है हर प्रश्न में। वही दूसरा प्रश्न के बारे में हम बात करें दोस्तों, बीस बट्टे में आपका सत्ताईस है, वहीं पर बाईस बट्टे में आपका यहाँ पर सत्ताईस है, यहाँ पर इक्कीस बट्टे में आपका कितना है, सत्ताईस है, वहीं आपका उन्नीस बट्टे में कितना है, सत्ताईस है। तो जो बेस है, जो आधार है, वो हमारा क्या है, समान है। और जब आपका ऐसा हो कि जब यहाँ पर आपका आधार समान हो, यानी कि दोस्तों जब जब आधार समान हो जब आपका यहाँ पर आधार समान हो तो जिसका अंश बड़ा, जिसका अंश बड़ा वह भिन्न बड़ी, जिसका अंश बड़ा वह भिन्न बड़ी होगी। अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या ऐसा होता है। तो सभी में जो हमारा अंश है वो यानी कि हरे है वो क्या है आपका बड़ा है, यानी कि जब आधार समान हो तो जिसका अंश बड़ा वह भिन्न बड़ी। तो आधार हमारा समान है, यानी कि सभी का आधार कितना है तेरह। तो सभी में अब हम यहाँ पर देखेंगे कि अंश किसका बड़ा है ग्यारह बटे तेरह। तो इसका ये जो आपकी क्या हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी भिन्न होगी, यानी सबसे बड़ी भिन्न हमारी कौन सी होगी दोस्तों ग्यारह बटे में तेरह। अब बात करें सबसे छोटी भिन्न के बारे में, तो सबसे छोटा अंश हमारा किसका है, तो यहाँ पर आपका देखेंगे तो दोस्तों सात बटे में तेरह, क्या है आपका यहाँ पर सात बटे तेरह। तो ये जो हमारी भिन्न हो जाएगी वो क्या हो जाएगी यहाँ पर आपकी छोटी भिन्न हो जाएगी, कितनी आपकी यहाँ पर सात बटे में तेरह। तो ये जो आपको यहाँ पर अच्छे से पता चल गया। अब हम यहाँ पर देखते हैं इनमें आधार हमारा यहाँ पर भी समान है, तो सबसे हमारा बड़ा किसका है, सबसे बड़ा बेस यहाँ पर बाईस बटे सात है, यानी कि दोस्तों सबसे बड़ी भिन्न, सबसे बड़ी भिन्न हमारी दोस्तों क्या है बाईस बटे सात। वहीं बात करें सबसे छोटी के बारे में, तो सबसे छोटी, सबसे छोटी Fraction हमारे यहाँ पर दोस्तों कितनी है उन्नीस बटे में सत्ताईस है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपके यहाँ पर भिन्न से रिलेटेड जो भी आपके कॉन्सेप्ट होते हैं अच्छे से यहाँ पर आपके क्लियर हो गए होंगे। तो उम्मीद है क्लास आपको यहाँ पर अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो हमारा यूट्यूब चैनल Classnagar institute उसको दोस्तों यहाँ पर सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।